नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन के business के बारे में। मैं आपको इसमें बताऊंगा आपको लहसुन का business कैसे स्टार्ट करना है, सस्ता से सस्ता लहसुन कहाँ से खरीदना है, लहसुन के business में आपका इन्वेस्टमेंट कितना होगा, लहसुन के business में आपका प्रॉफिट कितना होगा, इसमें आप कितने रुपए कमाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपकी एक जानकारी के लिए आपको बता दूं कि आपको जो लहसुन मिलेगा उसकी क्वालिटी ऐसी नहीं होगी जैसी आपने सोचा होगा। अपन जो घर पे लहसुन खरीदते हैं तो इस टाइप का लहसुन नहीं होगा, वो बिल्कुल बारीक साइज का लहसुन होगा, बिल्कुल बारीक। क्योंकि आप ये देखो 20 से 30 रुपये किलो के हिसाब से आपको ऐसा लहसुन मिलेगा और आपको अच्छा लहसुन चाहिए तो उसकी मार्केट में रेट ज़्यादा है, अस्सी नब्बे सौ इस टाइप से मार्केट में रेट ज़्यादा है। लेकिन जो इस टाइप का लहसुन है जो आपको आराम से 20 से 30 रुपये 35 रुपये के हिसाब से आराम से लहसुन मिल जाएगा। मैं आपको होलसेलर के कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा जिससे आप होलसेलर को कॉन्टैक्ट करके लहसुन मंगवा सकते हो। पूरी डिटेल में इस वीडियो में बता रखा है मैंने आपको। होलसेलर को वो जो लहसुन मिलेगा आपको 20 से 30 रुपये के हिसाब से लहसुन, उस लहसुन को आप आराम से 100, 150, 500 रुपये के हिसाब से बेच सकते हो। तो अगर आप उस लहसुन को मार्केट में बेचने जाओगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा उस लहसुन की रेट मिल जाएगी 50 से 60 रुपये किलो, इससे ज़्यादा नहीं मिल पाएगी क्योंकि उस लहसुन की क्वालिटी भी इतनी ज़्यादा नहीं है, अच्छी नहीं है, तो आपको इतनी अच्छी रेट मिलेगी। तो 50 से 60 रुपये किलो आपको रेट मिल जाएगी। लेकिन आपको बेचना कैसे, इस चीज़ को ध्यान से समझना। वही लहसुन आपका हज़ार बारह सौ रुपये किलो, पाँच सौ रुपये किलो इस हिसाब से बिक जाता है। आपने देखा होगा जो लहसुन को छील के उसको थैली में पैक करके बेचते हैं तो वो कितना महंगा बिकता है। अभी अपन मार्केट से लहसुन खरीदते हैं वो सस्ता होता है और अपन जो थैली में पैक हुआ हुआ लहसुन होता है, वो छिला हुआ लहसुन, वो कितना महंगा निकलता है। तो आपको इसके लिए कुछ मशीन परचेस करनी होगी, लहसुन पीलिंग मशीन। अगर आप खुद छीलना चाहो तो वो ठीक है, उसमें आपको कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं है। और अगर आप खुद छीलना नहीं चाहते, इसमें क्या मेहनत तो लगती है, अगर अपन छीलते हैं तो बहुत टाइम लगता है, तो इसके लिए कुछ मशीनें आती है। वो मशीन आपको आराम से इंडिया मार्ट की वेबसाइट पर मिल जाएगी। आराम से उस मशीन को आप, ज़्यादा महंगी मशीन नहीं आती, पाँच दस हज़ार पंद्रह बीस हज़ार रुपये के अंदर आपको लहसुन पीलिंग मशीन मिल जाएगी। उस मशीन को खरीद कर आप उस business को स्टार्ट कर सकते हो। आपको कुछ भी नहीं करना है, आप ये देखो बीस तीस रुपये किलो के हिसाब से आपको लहसुन मिल जाएगा और आपको बस एक मशीन खरीदनी है। उस मशीन से खरीदने के बाद लहसुन निकालना है, लहसुन को फिर आप आराम से थैली में पैक करके मार्केट में उतार सकते हो। अब इसमें बहुत सारे लोग बाग क्या गलती करते हैं, वो सबसे पहले अपनी कंपनी के नाम की थैली छपवाते हैं, अपने नाम की थैली छपवाते हैं जो ब्रांडिंग के हिसाब से, तो वो बहुत महंगी छपती है। आप इस चीज़ को देखो, जब अपने थैली छपवाते हैं तो बनी बुनाई थैली नहीं होती, उसके लिए आपको सबसे पहले सिलेंडर बनवाने पड़ते हैं, फिर सिलेंडर आपकी कंपनी के नाम के, उन सिलेंडर से उस थैली छपती है। तो इसमें बहुत बड़ी कॉस्टिंग आ जाती है। कम से कम सिलेंडर बनाने की कॉस्टिंग है आज की डेट में साठ से सत्तर हज़ार रुपये। तो इतने महंगे तो बस सिलेंडर ही बनेंगे। उसके बाद में प्रिंटिंग की कॉस्ट है वो अलग देनी पड़ेगी आपको। जैसे कि आप अगर वो बोलते हैं कि आप सौ दो सौ थैली नहीं छपवा सकते, आपको छपवानी है तो कम से कम आप दो हज़ार पाँच हज़ार इस तरीके से इतनी बड़े अमाउंट में थैली छपो। तो इतनी महंगी आप थैली छपवाओगे तो एक लाख रुपए के लगभग आपकी थैली छपवाने की कॉस्टिंग पड़ जाती है। तो आप इतना इन्वेस्टमेंट मत करो शुरुआत। इसकी जगह आपको मार्केट से प्रिंटेड थैली मिल जाती है, आप जिस टाइप का business स्टार्ट करना चाहो वैसे तो आप उस थैली को भी ले सकते हो। अगर आप उस थैली को नहीं लेना चाहो तो मार्केट से ट्रांसपेरेंट थैली ले सकते हो, बिल्कुल खाली बिल्कुल प्लेन थैली मिल जाएगी। उस थैली के अंदर आप अपने लहसुन को पैक करके मार्केट में उतार सकते हो। अभी चीज़ को देखो, उसमें कोई भी नुकसान नहीं है आपका। आप खाली थैली लेते हो, उसमें पैक करो और एक जेरोक्स करवा लो कागज़ की, और उस कागज़ के ऊपर जो आपकी कंपनी का नाम वगैरह वो डाल दो, उस थैली के अंदर डाल दो, बस आपकी जो मार्केटिंग है वो तो वैसे भी हो जाएगी। क्या क्या मतलब है आपको थैली छपवाने का।
और अब अपन बात करते हैं इस business में आपका इन्वेस्टमेंट कितना होगा। देखो इस business में कम से कम आप मेरी मानो तो कम से कम देखो दस बारह हज़ार रुपये की तो आपकी मशीन, दो पाँच हज़ार रुपये का तो आप लहसुन भी परचेस करोगे, तो इसमें जो मान लो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये का आपका मोटा मोटा इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। अब अपन बात करते हैं इसमें प्रॉफिट कितना है। तो देखो आप एक किलो लहसुन आराम से खरीद सकते हो बीस से तीस रुपये किलो के हिसाब से, चालीस रुपये किलो के हिसाब से। उस लहसुन को आप मार्केट में आराम से, अगर आप ज़्यादा महंगा भी नहीं बेच पाते हैं तो कम से कम दो सौ तीन सौ रुपये किलो तो बेच ही दोगे आप। दो सौ तीन सौ रुपये किलो आराम से बेच देते हो। इसमें जो भी प्रॉफिट बचता है वो सारा प्रॉफिट आपका है। आपका इसमें जो भी एक्सपेंसेस है वो निकाल देना, जो भी बचेगा जो आपको पूरा प्रॉफिट, और प्रॉफिट बहुत अच्छा है इसके। अब अपन बात करते हैं आपका इस business में कौन-कौन ग्राहक बनेंगे जो आपसे लहसुन खरीदेंगे, वो तो वो क्यों खरीदेंगे, इसके पीछे भी एक कारण है। आपको क्या करना है, शुरुआत में आपके जो ग्राहक बनेंगे वो होलसेलर, रिटेलर, ये आपके ग्राहक बनेंगे। जैसे आपने देखा होगा बहुत से मंडी में आप बेच सकते हो, बहुत सारे जो सब्जी मंडी होती है, छोटी सब्जी मंडी, वहाँ पर दे सकते हो, क्योंकि वहाँ पर बल्क में जाता है। वहाँ पर क्या बहुत सारे लोग छीलने के मारे जो थैली में पैका पैक लहसुन होता है ना उसको ले जाते हैं, आप वहाँ पर दे सकते हो। बहुत सारे होटल हो गए, रेस्टोरेंट हो गए, बहुत सारे होते ही हैं, यहाँ पर दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्या आता है कोई छीलने नहीं बैठता, वहाँ पर बल्क में काम होता है, तो आपसे वो डायरेक्ट अच्छे खासे कीमत में खरीद लेते हो। आप ये देख लो, आप आराम से दो सौ तीन सौ रुपये किलो के हिसाब से तो आराम से लहसुन बेच सकते हो वहाँ पर होटल रेस्टोरेंट वहाँ पर कोई भी खरीद लेता है दो सौ तीन सौ रुपये किलो के हिसाब से, क्योंकि वहाँ पर अगर आप लहसुन बेचने जाओ तो चार सौ पाँच सौ की रेट है, अगर आप दो सौ तीन सौ में दोगे तो आपसे हंड्रेड परसेंट खरीदेंगे वो। आपका लहसुन कैसा भी हो उनको कोई मतलब नहीं भाई कौन सा लहसुन है, क्योंकि वो तो वही प्रॉफिट कमाने के चक्कर में। अब अपन बात करते हैं आपसे होलसेलर कॉन्टैक्ट कैसे करेगा। जब मैंने होलसेलर से बात करी थी तो होलसेलर ने मेरे से बोला था कि आप एक काम करो, अपनी ऑडियंस से बोलो कि जिस जिसको जितनी जितनी क्वांटिटी में चाहिए वो कमेंट करे। जैसे आपको सौ किलो लहसुन चाहिए तो सौ किलो और अपने मोबाइल नंबर, जिस जिसको जितनी जितनी क्वांटिटी में चाहिए वो बोलेगा। उससे क्या है मैं आपको कॉल कर लूँगा डायरेक्ट, जिस जिसको जितनी जितनी क्वांटिटी में चाहिए।